Jitu Patwari का यह कहना है कि ये उनतीस शून्य की बात करना ये अहंकार की बात है, ये रावण जैसा अहंकार है।
अगर हम जीत रहे हैं और कहीं जीत रहे हैं तो ये अहंकार की बात कहां से हो गई? आप हमेशा कहते थे, अहंकार की बात तो राहुल गांधी जी कहते थे कि मध्य प्रदेश में डेढ़ सौ से ज्यादा हम जीत रहे हैं, गारंटी दे रहे थे, वो कहते थे लिख के दे रहा हूं मैं, लिख के यहां आए थे, पत्रकार मित्रों को याद होगा। वो अहंकार नहीं है। लेकिन हम जो सच कह रहे थे, मैं कहता था मध्य प्रदेश में हम सरकार बनाएंगे, एक सौ पचास के पार जाएंगे, और हम एक सौ पचास के पार गए।
एक सीट छिंदवाड़ा, वो एक ऐसा किला है जो अब तक फतह नहीं कर पाई बीजेपी। इस बार क्या छिंदवाड़ा का किला भी फतह कर लेंगे?
निश्चित तौर पर भारतीय जनता पार्टी छिंदवाड़ा जीतने जा रही है, वो भी भारी अंतर से।
क्या रिपोर्ट मिल रही है? क्योंकि kamalnath ये कह रहे हैं कि जीत रहे हैं और Jitu Patwari कह रहे हैं डेढ़ लाख मतों से जीत रहे हैं, कह रहे हैं चार जून को बुला लीजिएगा, गिनती होगी तो।
से kamalnath जी, kamalnath जी, kamalnath जी तो पहले मध्य प्रदेश को भी भारी बहुमत से जीत रहे थे, उनकी तो कैबिनेट बन गई थी, कपड़े सिल गए थे, डिपार्टमेंट बट गए थे। अब अगर वो ऐसा सोचते तो इसमें मैं क्या कर सकता हूं?
पहले, पहले फेज की वोटिंग के बाद लेकिन जो मत प्रतिशत है वो ज़्यादातर सीटों पर पिछले बार की तुलना में अभी तक कम है। ये जो मत प्रतिशत कम हुआ है उसमें विपक्ष का ये कहना है कि ये मत प्रतिशत बीजेपी का वोटर है जो बाहर नहीं निकल रहा। क्या है इसके पीछे वजह? आपको क्या लगता है कि वाकई क्या बीजेपी का वोटर बाहर नहीं निकला है, और अगर नहीं निकला तो क्या वजह है?
सच ये है कि कांग्रेस कहीं नहीं है। इतनी बड़ी पार्टी, इतनी पुरानी पार्टी की ये दुर्गति हो जाएगी, इसकी कोई कल्पना नहीं कर सकता था। क्या बचा है आज मध्य प्रदेश में कांग्रेस में? ना ढोल में है, ना मदरिया में। कौन निकल रहा है काम करने? अब जाके पूछ लो कौन निकल रहा है काम करने। kamalnath जी छिंदवाड़ा के बाहर नहीं निकले, दिग्विजय जी राजगढ़ के बाहर नहीं निकले, निकल कौन रहा है? कितने कार्यकर्ता निकल रहे हैं? दूसरी तरफ कुछ है ही नहीं।
नहीं, कह तो रहे हैं कि कांग्रेस है, लेकिन वो कांग्रेस अब बीजेपी के भीतर ही है, वहीं समा गई है। ढाई लाख कार्यकर्ता नेता शामिल करा लिया आपने, तो कांग्रेस पार्टी तो बीजेपी में ही आ गई।
देखिए, हम, हमारी पार्टी तो देश के लिए और जनता के लिए काम करती है। मैंने कहा कि राष्ट्रीय पुनर्निर्माण का आंदोलन है, गलत फैसलों के कारण कांग्रेस की, इसमें बीजेपी का दोष नहीं है। कांग्रेस के गलत फैसलों के कारण कांग्रेस अपना अस्तित्व खोती जा रही है। अब आप एक ही उदाहरण लीजिए, मध्य प्रदेश की जनता पूछती है, मैं तो जनता के बीच में रहता हूं, जाता हूं। एक फैसला, अयोध्या में भगवान राम की जन्मभूमि पर दिव्य और भव्य मंदिर बना, प्राण प्रतिष्ठा रामलला की होनी थी, निमंत्रण कांग्रेस को भी था, लिखित निमंत्रण था। अब लिखित निमंत्रण के बाद कांग्रेस ने जो किया, ऐसा लगा जैसे बुद्धि पे बंथरा बैठ गई। जाको प्रभु दारुण दुख देही, बाकी मत पहले हर ले ही, विनाश का ले विपरीत बुद्धि। लिख के ऑन रिकॉर्ड कह के भी नहीं, लिख के कहा कि हम नहीं आएंगे, ये गड़बड़ है। अब जब तक ये धरती सूरज चंद्रमा रहेंगे तब तक ये लिखा रहेगा कि कांग्रेस ने भगवान रामलला की प्राण प्रतिष्ठा का विरोध किया था, ये लिखा रहेगा। अब ये किसको पच रहा है, ये किसको पच रहा है? बीजेपी का विरोध करते करते ऐसा लगने लगा आप तो राम के विरोधी हो गए, मोदी जी का विरोध करते करते राम का विरोध करने लगे। अब कांग्रेसी गांव में जाते थे तो लोग पकड़ लेते थे कि राम मंदिर में काहे को नहीं गए। पूरा देश आनंद उत्सव मना रहा है, आज भी केसरिया पताकाएं लहरा रही है, बहनों ने दीपक सजाए, चारों तरफ उत्सव मनाया गया और कांग्रेस कहती है हम नहीं जाएंगे। तो ऐसी कांग्रेस का क्या होगा? कई कांग्रेस इसलिए छोड़ गए कि अब ऐसी कांग्रेस में करेंगे क्या?
ले, लेकिन
गलत गलत फैसलों के कारण कांग्रेस समाप्त हो रही है और लोगों का विश्वास जिनका भारतीय जनता पार्टी में है वो बीजेपी ज्वाइन कर रहे हैं। तो भारतीय जनता पार्टी ये थोड़ी कि हम जितने लोग हैं उतने ही रहेंगे। अगर कोई आना चाहता है बीजेपी में तो उसका स्वागत है।
लेकिन कांग्रेस का ये कहना है कि वीएचपी बीजेपी का कार्यक्रम लग रहा था, जिस तरह से कार्यक्रम हो रहा था इसलिए नहीं गए, बाद में जाएंगे, कुछ लोग गए भी बाद में।
श्रीमती श्रीमती सोनिया गांधी श्रीमती सोनिया गांधी, राहुल गांधी चले जाते तो कांग्रेस भी शामिल हो जाती इसमें, बीएचपी भाई आपको तो निमंत्रण दे रहे थे,
नहीं जाना राम विरोधी कैसे है? नहीं, राहुल गांधी को तो बुलाया ही नहीं था, राहुल गांधी को कहाँ बुलाया था?
वह कांग्रेस को बुलाया था।
और कांग्रेस के कुछ नेता गए भी बाद में। अच्छा, नहीं जाना,
बाद में तो घबरा घबरू के गए कि जनता मारेगी नहीं जाएंगे तो क्या है।
लेकिन नहीं जाने से राम विरोधी या सनातन विरोधी क्या कहा जा सकता है?
आप सीधे देखिए ना, मीन मेख निकाल के चिट्ठी लिख के आप विरोध कर रहे हो, इसको आप क्या कहोगे? क्यों नहीं आए? वही जवाब देना, क्यों नहीं आए? कहीं कहीं कोई तर्क है इसका? ये तो सनातन परंपरा का विरोध करना है कांग्रेस का। सनातन जो हमारी संस्कृति है उसका विरोध करना है, जो मूल है भारत का, भारत की माटी का विरोध है, ये भारत की जड़ों का विरोध है।
नहीं, क्योंकि कांग्रेस पार्टी का तो कहना कि हमसे बड़ा कोई राम भक्त नहीं है। राजीव गांधी ने ताला खुलवाया, नरसिम्हा राव ने जमीन अधिग्रहण करके दिया, हमने किया शुरुआती काम।
तो वो, वो उस समय वहां जाके यही कह देते ताला खुलवाया, ये क्यों नहीं कहा उन्होंने? देखो वो भ्रमित हैं, उनको कुछ समझ में नहीं आ रहा कि इधर जाएं कि उधर जाएं, वो समझ ही नहीं, क्योंकि राहुल गांधी वामपंथियों के बंधक हैं, वो स्वतंत्र रूप से कुछ सोच ही नहीं पाते। कुछ ऐसे लोगों ने घेर लिया है उनको जिनका भारत के मूल विचार से कोई लेना देना ही नहीं है, इसलिए एक के बाद एक गलत फैसले हो रहे हैं, हमारी सनातन परंपरा के खिलाफ फैसले हो रहे हैं। अब उनके प्रवक्ता आज अगर नक्सली मारे जाते तो कहते हैं ये तो फर्जी एनकाउंटर था, वो तो शहीद हो गए। अब क्या कह रहे हो आप? आतंकवादियों को महिमा मंडित करते हो और आप ये सोचते हो कि देश आपका समर्थन करे। कांग्रेस के लोग कांग्रेस में ऐसे लोग क्यों, ऐसे अच्छे लोग कांग्रेस में क्यों रहेंगे फिर?